पशुपति कुमार पारस वही हैं जिन पर यह कहा जा रहा था कि वो नीतीश कुमार के करीब आ चुके हैं लोक जनशक्ति पार्टी को दो फाड़ करने के बाद। और जब यह कहा जा रहा था कि चिराग पासवान की पार्टी को तोड़ने में नीतीश कुमार और जदयू के लोगों का हाथ है, कल वो साबित हो गया कि कहीं ना कहीं इसमें एक दूसरा पेच भी है। और जिसका हनुमान बनते फिर रहे हैं चिराग पासवान, शायद भाजपा वालों ने ही चिराग पासवान की पार्टी को तोड़ा है। पशुपति कुमार पारस ने कल एक बयान दिया है और वो बयान ये है कि दो हज़ार उनतीस तक नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद की मतलब कुर्सी, प्रधानमंत्री की कुर्सी पर से कोई हटा नहीं सकता है। और ये जवाब पशुपति कुमार पारस ने उस वक्त दिया जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि क्या आपको लगता है कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल है। अब आपकी यादें ताजा हो गई होंगी क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा के इस बयान के बाद कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल है, ये सवाल उठने लगा था कि क्या सचमुच नीतीश कुमार अब पीएम बनने का ख्वाब देख रहे हैं। और इसके बाद पशुपति कुमार पारस ने कल ये बयान दे दिया कि दो हज़ार उनतीस तक नरेंद्र मोदी ही प्रधानमंत्री के पद पर काबिज रहेंगे। और उसके तारीफ में पशुपति कुमार पारस ये कहते हैं कि आज जो भाषण नरेंद्र मोदी ने दिया है वो एकदम शानदार है। अब आप सोचिए थोड़ा पीछे जाकर, जब ये सवाल उठाए जा रहे थे कि नीतीश कुमार के कोटे से, जदयू के कोटे से पशुपति कुमार पारस को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है, और कल के बयान के बाद यह साबित हो गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, नीतीश कुमार से ज्यादा नजदीकी पशुपति कुमार पारस की भाजपा से है और नरेंद्र मोदी से है। आपको याद होगा कि एक वक्त आज से 10-20 दिन पहले लगातार जदयू के कई नेताओं ने यह बयान दिया था कि उपे-, उपेंद्र कुशवाहा के बोलने के बाद कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल है। इसके बाद नीतीश कुमार ने अपने आप को इस बयान से झट से अलग कर लिया, लेकिन कई जदयू के नेताओं ने खुलकर आकर कहा था कि नीतीश कुमार में वो काबिलियत है जो देश चलाने की मादा रखते हैं। उसके बाद ये हुआ कि भाजपा वालों ने साफ-साफ कह दिया कि आप अपना घर संभालिए, पीएम की कुर्सी की तरफ मत देखिए। लेकिन अब जो बयान आया है पशुपति कुमार पारस का, वो नीतीश कुमार के फेवर में नहीं है। हालांकि ये भी एक सच है कि इससे कोई मतलब नहीं है कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने का ख्वाब देख रहे हैं या नहीं, लेकिन अभी जब पशुपति कुमार पारस ने कह दिया है कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल नहीं है, उनको ये नहीं देखना चाहिए और सोचना चाहिए कि वो पीएम बनेंगे, तो सवाल ये उठ रहे हैं कि जो आरोप लग रहे थे नीतीश कुमार की पार्टी पर कि उन्होंने पशुपति कुमार पारस को एक तरीके से शह दिया है लोजपा को तोड़ने के लिए, तो ये कहीं ना कहीं अब गलत साबित होता दिख रहा है। अगर सही साबित होता तो आज पशुपति कुमार पारस इतना खुलकर नीतीश कुमार के विरोध में नहीं बोलते कि दो हज़ार उनतीस तक पीएम का कुर्सी खाली नहीं होने वाला है। अब आप सोचिए कि चिराग पासवान बार बार आरोप लगा रहे थे ललन सिंह पर और नीतीश कुमार पर कि सुनियोजित तरीके से उनकी पार्टी को तोड़ने के लिए उनके चाचा को साथ लिया गया और उसके बाद पार्टी को तोड़ दिया गया। ऐसा अगर होता तो क्या नीतीश कुमार के विरोध में बयान देते पशुपति कुमार पारस? उन्होंने साफ कल कहा है लाल किला के पास जब वो वहां नरेंद्र मोदी जी ने भाषण दे दिया तो एक मीडिया हाउस से बात करते हुए पशुपति कुमार पारस ने कह दिया कि दो हज़ार तक पीएम की कुर्सी खाली नहीं है और उन्होंने कहा कि एनडीए को सत्ता से कोई भी हटा नहीं सकता है। उन्होंने कहा कि एनडीए एकदम एकजुट है और किसी के पास विपक्ष का कोई मान्य नेता ऐसा है ही नहीं कि पशुपति कुमार पारस ने साफ साफ इसका बयान दे दिया कि नीतीश कुमार को ऐसा नहीं सोचना चाहिए। जब बार बार ये आरोप लग रहे थे कि जदयू ने ही बिहार विधानसभा चुनाव में जो चिराग पासवान ने किया था उनके साथ बार बार टिप्पणी कर रहे थे, उसका बदला लिया है एक तरीके से, तो अब पशुपति कुमार पारस के बयान से यह साबित होता है कि शायद ऐसा नहीं है। और जिस चिराग पासवान बार बार नरेंद्र मोदी को अपना राम बता रहे थे और खुद को उनका हनुमान, वो भी ये सोचने पर मजबूर होंगे कि आज उनके चाचा ने ऐसा बयान देकर यह साबित किया है कि एनडीए ने, एनडीए के भाजपा ने कहीं ना कहीं कोई तिकड़म किया है कि लोक जनशक्ति पार्टी टूट जाए। क्योंकि आपको याद होगा कि चिराग पासवान लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला के पास गए थे ये गुहार लेकर कि आप हमारी पार्टी के जो सदन के नेता है पशुपति कुमार पारस अपने आप को क्लेम कर चुके हैं और उनको मान भी लिया गया है, उस पर कोई बदलाव हो, उस पर बदलाव नहीं हुआ था। लेकिन फिर भी चिराग पासवान ये बार बार चिल्ला रहे थे कि जदयू ने उनकी पार्टी को तोड़ा है। लेकिन अभी पशुपति कुमार पारस ने यह बोल दिया कि नीतीश कुमार पीएम मटेरियल नहीं है और ऐसा बोलकर उन्होंने यह साबित कर दिया कि कहीं ना कहीं भाजपा से उनकी नजदीकी ज्यादा है। अब इस पर कोई अन्य अपडेट आएगा तो आपको हम बताएंगे, ये बताएंगे कि पशुपति कुमार पारस ऐसा बयान क्यों दे रहे हैं। अगर कोई खबर आएगी तो ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि नरेंद्र मोदी से उनकी नजदीकियों का राज क्या है। तब तक आप जनता जंक्शन देखते रहिए। मेरा नाम प्रशांत राय है, बहुत बहुत धन्यवाद।